अभी आपके सामने के एक्जाम्पल देती हूँ, हर्याना की सरकार ने एक नया प्रोजेक्ट लॉंच किया है, अगर तुम्हें पता हो, जिसमें सरकार ने लिखित में आय था अखबार में, सरकार ने क्या कहा, अगर किसी की सालाना आए, एक लाख असी हजार से कम है, यह बह 500 रुपए फीस देनी पड़ेगी, 500 रुपए फीस देनी पड़ेगी, और अगर वो अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में भेजता है, तो उसकी फीस हम भरेंगे, यानि सरकार भरेगी, 1100 रुपए तक हम उसको फीस दे देंगे, अब सोचो, अपने घर से बच्चा सरकारी जाएगा तो पैसे लेके जाएगा, और प्राइवेट जाएगा तो खाली हाथ जाएगा, क्योंकि उसके पैसे कहां से आएगे, बड़ा अच्छा काम है न, अच्छी चीज तो है ये, लेकिन इससे पता है क्या होगा, 5-7 साल बाद सरकार कहेगी, बजट बहुत कम है, खतम, फिर 2-3 साल बाद क्या करेंगे, बजट में कहेंगे, सरकारी टीचर्स बिनाबाद तंखा ले रहे हैं, बच्चे तो है नहीं, बिनाबाद पंखे चला लेते हैं, खर्चा है, चपड़ासी रखना पड़ता है, क्योंकि सरकारी स्कूल के टीचर कहां जाएगे, सरकारी स्कूलों को प्राइविटाइज कर देते हैं, जिसको खरीदने हो स्कूल वो बता देना, पूरे देश में इमेजन करो हर गाओं में स्कूल है, कितनी-कितनी जमीन होगी, हर जगे कुछ नो कुछ बिल्डिंग बनी हुई है, ये अर्बो की संपत्ती है, किसके पैसो हमारे लिए थोड़ी ना करेंगे, हमें पता ही नहीं कहा जाएगा, सारे स्कूल कुछ सालों में देखना तुम, बड़े जो ये कैपिटलिस्ट लोग है ना, पूंजी पती, इनको ट्रांसफर हो जाएंगे, कारण ये ही होगा, कि हम तुम मेंटेन कैसे करें, बच्चे नह आएंगे ना, कि यार सरकार नहीं रहेती, चलो सरकारी में पढ़ते हैं, तब तक सरकारी स्कूल बंद हो चुके होंगे, इन पे बड़े-बड़े ताले लटके होंगे, या इनके बोर्ड बदल के लिखा होगा, अमबानी प्राइवेट स्कूल, या अडानी प्राइवेट स्कूल, और जब जाके यहां फीस पता करेंगे न, तो पांच हजार मिनिममम फी है, अब बताओ, वो मजदूर का बेटा, वो किसान की बेटी कहां पढ़ेंगे, सब चीजें इतनी महंगी हो जाएंगी, आने वाले पांच से आठ दस सालों के अंदर, कि तुमारे देखते चीजें बहुत ज़दा बदल जाएंगी, और सरकार नीजी करण का जो लोग पक्षधर है न, जो कहते हैं नीजी करण अची चीज है, अगर चीज ऐसी हो जिसको अमीर लोग इस्तमाल करते हैं, यह एरो प्लेन है, अमीर ही जाता है समें बैटके, कर दो चाहिए टिकेट ले, चाहिए बीस हजार की, उसकी जेप पे ज्यादा फरक नहीं पड़ता, पर बस में चलने वाले आदमी जो रोज बिचारा दस रुपे बचाने की सोचता है, अगर तुम टिकेट दस की जगें पचास की करोगे तो वो तो बिचारा मर गया, वो कैसे जी पे है, तुमारे ये स्कूल कुछ सालों में सारे जान बूज के डूबते हुए दिखाये जाएंगे, ये सब चीजे ना इतनी प्लैनिंग से होती है कि पता नहीं चलता, कैसे? चीजों का स्तर पहले धीरे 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 गिराया जाता है, और ऐसे दिखाया जाता है काम नहीं कर रहे, काम नहीं कर रहे, आज की डेट में किसी इंडियन से पूछो सरकारी स्कूल का क्या हाल है, तो वह 100% क्या कहेगा? कि बहुत बख्वास, कुछ पढ़ाई नहीं होती, ऐसी पिक्चर दिमाग में क्रियेट करके, और 10-20 साल में रास्ता बन गया, कि हर आदमी के मन में कि यारी बख्वास है, बहुत पैसा खाता है सरकारी स्कूल, सरकार का, और करता कुछ नहीं है, तो फिर इसको प्राइवेट करना बेहद आसान है, ऐसे बिजली में किया गया, ऐसे इस रेल में किया गया, जब चीज़े प्राइवेट होती हैं, तो पैसा क्यों कमाने लगत हैं, सरकारी क्यों नहीं कमा पाती, क्या ऐसा है प्राइवेट में क्यों पैसा कमाने लगती हो चीज़, प्राइवेट में आदमियों से काम लिया जाता है, सरकार में निकम में जानभूच के बनाए जाते हैं, अगर इन सरकारी स्कूलों पे, टाइम टू टाइम स्कूल इं मैं जाण अगर कम कर लेंगे तीचर्स कैसे नहीं पढ़ाएंगे तिजर्स इसलिए नहीं पढ़ाते क्योंकि इतने कंशन के कांदर अध्याद कि आने वाले सालों इसे इंगा पिर आपको और मुझे भी लगेगा हाँ यार यह सरकारी स्कूल कुछ करते ही नहीं है जबकि असलियत यह है कि सरकार चाहती ही नहीं कि सरकारी स्कूल कुछ करें वरना हर कोई काम कर सकता है